पाठ दो मेरे संग की औरतें प्रिष्ठ संख्या 13-26 तक लेखिका मृदुला गर्ग लेखिका परिचय समकालीन हिंदी कथा साहित्य की महत्वपून हस्ताक्षर मृदुला गर्ग का जन्म कोलकाता में हुआ उन्होंने दिल्ली विश्व विद्याले से एमे अर्थशास्त्र में किया भारत के विभिन शहरों में रहने के बाद सन 1974 से दिल्ली में रहकर स्वतंत्र लेखन कथा साहित्य के अलावा उन्होंने अपने समय और समाज की समस्याओं पर वैचारिक निबंध भी लिखे है मृदुला गर्गने, कथ्य और शिल्प दोनों स्तरों पर गद्य लेखन की प्रचलित परिपाटी को तोड़ा है प्रमुख कृतिया, उसके हिस्से की धूप, अनित्य, चित कोब्रा, कथ गुलाब, जो उनके उपन्यास है संगती विसंगती, दो खंडू में संपूर कहानिया है रंग ढंग, चुकते नहीं सवाल, निबंध संग रहा है अप्रस्तुत है पाठ, मेरे संग की औरत है मेरी एक नानी थी, जाहिर है, पर मैंने उन्हें कभी देखा नहीं मेरी माँ की शादी होने से पहले ही, उनकी मृत्ति हो गई थी शायद नानी से कहानी न सुन पाने के कारण बाद में हम तीन बहिनों को खुद कहानिया कहनी पड़ी नानी से कहानी भले न सुनी हो, नानी की कहानी जरूर सुनी और बहुत बाद में जाकर उसका असली मर्म समझ में आया पहले इतना ही जाना की मेरी नानी, पारंपरिक, अनपढ़, परदा नशी औरत थी, जिनके पती शादी के तुरंत बाद उन्हें छोड़कर बैरिस्ट्री पढ़ने विलायच चले गए थे कैम्बरिज विश्व विद्याले से डिक्री लेकर जब वे लोटे और विलायती रीती रिवास के संग जिन्दगी बसर करने लगे तो नानी के अपने रहन सहन पर उसका कोई असर नहीं पड़ा, ना उन्होंने अपनी किसी इच्छा, आकांग्शा या पसंद नापसंद का इ एक लोटी बेटी, मेरी मा की शादी की फिक्र ने इतना डराया कि वे एकदम मुझोर हो उठी, नाना से उन्होंने कहा कि वे परदे का लिहास छोड़ कर उनके दोस्त सुतंतरता सेनानी प्यारे लाल शर्मा से मिलना चाहती हैं, सब दंग हैरान रह गए, जिस परदा नशी आखरी वक्त में अजनबी से क्या कहना चाह सकती हैं, पर नाना ने वक्त की कमी और मौके की नजाकत की लाज रखी, सवाल जवाब में वक्त बरबाद करने के बजाए, फोरण जाकर दोस्त को लिवा लाए, और बीवी के हुजूर में पेश कर दिया, अब जो नानी ने कहा वह और भी हैरत अंकेस था, उन्होंने कहा, वचन दीजिए कि मेरी लड़की के लिए वर आप तै करेंगे, मेरे पती तो साहब हैं और मैं नहीं चाहती मेरी बेटी की शादी साहबों के फरमाबरदार से हो, आप अपनी तरह आजादी का सिपाही ढूंड कर उसकी शादी कर वादी जिएगा, कौन कह सकता था कि अपनी आजादी से पूरी तरह बेखबर उस औरत के मन में देश के आजादी के लिए ऐसा जुनून होगा, बाद में मेरी समझ में आया कि दरसल वे निजी जीवन में काफी आजाद खयाल रही होंगी, ठीक है, उन्होंने नाना की जिन पारंपरिक, गरेलू, उबाओ और खामोश जिन्दगी जीने में, आज के हिसाब से क्रांतिकारी चाहे कुछ ना रहा हो, दूसरे की तरह जीने के लिए मजबूर ना होने में असली आजादी कुछ ज्यादा ही थी खैर, इस तरह मेरी मा की शादी ऐसे पढ़े लिखे हुनहार लड़के से हुई, जिसे आजादी के आंदोलन में हिसा लेने के अपराद में, आई सी एस के इम्तिहान में बैठने से रोक दिया गया था और जिसके जेब में पुष्टैनी पैसा देला एक नहीं था मा, बेचारी, अपनी मा और गांधी जी के सिद्धानतों के चक्कर में सादा जीवन जीने और उंचे खयाल रखने पर मजबूर हुई हाल उनका यह था कि खादी की साड़ी उन्हें इतनी बारी लगती थी कि कमर चनका खा जाती रात रात भर जाक कर वे उसे पहनने का भ्यास करती जिससे दिन में शर्मिन दगी न उठानी पड़े वे कुछ ऐसी नाजुक थी कि उन्हें देखकर उनकी सास यानि मेरी दादी ने कहा था हमारी बहु तो ऐसी है कि धोई, पोची और च्छींके पर टांग दी गनीमत यही थी कि किसी ने उन्हें च्छींके पर से उतारने की पेशकश नहीं की क्यों नहीं की, उसकी दो वजहें थी पहली यही कि हिंदुस्तान के तमाम बाशिंदों की तरह उनके ससुराल वाले भी सहबों से खासे अभी भूत थे और मेरे नाना पक्के सहब माने चाते थे बस जात से वे हिंदुस्तानी थे बाकी चेहरे मोहरे, रंग ढंग, पढ़ाई लिखाई, सब में अंग्रेज थे मज़े की बात यह थी कि हमारे देश में आजादी की जंग लड़ने वाले ही अंग्रेजों के सबसे बड़े प्रशन सक्ते गांधी नहरू हों या मेरे पिताजी के घर वाले भले लड़का आजादी की लड़ाई लड़ते जेब खाली और शुहरत सिर करता रहे दब दबा उसके साहसी ससुर का ही था एक आन बान शान वाले साहब ने उनके सिर फिरे लड़के को अपनी नाजग जान लड़की सौपी उससे रुमान चक क्या कोई परिकथा होती नानी की सनक भरी आखरी ख्वाहिश और नाना की रजा मंदी वे रुमान चक उपकत हाएं थी जो कहानी के तिलिस्म को और गाढ़ा बना चुकी थी दूसरी वजह मा की अपनी शक्सियत थी उन में खोबसूरती, नजाकत, खेर दुनियादारी के साथ इमानदारी और निश्पक्षता कुछ इस तरह घुली मिली थी कि वे परिजाद से कम जादूई नहीं मालूम पड़ती थी उन से ठोस काम करवाने की कोई सोच भी नहीं सकता था हाँ, हर ठोस और हवाई काम के लिए उनकी जबानी राय जरूर मांगी जाती थी और पत्थर की लकीर के तरह निभाई भी जाती थी मैंने अपनी दादी को कई बार कहते सुना था हम हाथी पे हल न जुत्वाया करते हम पे बैल है बच्पन में ही मुझे इस जुमले का भावार्थ समझ में आ गया था जब देखा था कि हम बच्चों की मम्तालू परवरिश के मामले में मा के सिवा, घर के सभी प्राणी मुस्तैद रहते थे दादी और उनकी जिठानिया ही नहीं खुद मर्द जात, पिता जी भी पर ठोस काम ना करने का यह मतलब नहीं था कि मा को आजादी का जुनून कम था वह भरपूर था और अपने तरीके से वे उसे भरपूर निभाती रही थी जाहिर है कि जब जुनून आजादी का हो तो उसे निभाना भी आजादी से चाहिए जिस दिस से पूछ कर उसके तरीके से नहीं खुद अपने तरीके से हमने अपने मा को कभी भारतीय मा जैसा नहीं पाया ना उन्होंने कभी हमें लाड़ किया ना हमारे लिए खाना पकाया और ना अच्छी पतनी बहु होने की सीख दी कुछ अपनी बीमारी के चलते भी वे घरबार नहीं संभाल पाती थी पर उसमें ज्यादा हाथ उनकी अरूची का था उनका ज्यादा वक्त किताबें पढ़ने में बीटता था बागी वक्त साहित्य चर्चा में या संगीत सुनने में और वे ये सब बिस्तर पर लेटे लेटे किया करती थी फिर भी जैसा मैंने पहले कहा था हमारे परम परागद दादा दादी या उनकी ससुराल के अन्य सदस्य उन्हें ना नाम धरते थे ना उनसे आम औरत की तरह होने की अपेक्षा रगते थे उनमें सबकी इतनी श्रद्धा क्यूं थी जबकि वह पतनी, माँ और बहु के किसी प्रचारित कर्तव्य का पालन नहीं करती थी सहबी खांदान के रॉप के अलावा मेरी समझ में दो कारण आये है पहला, वे कभी जूट नहीं बोलती थी और दूसरा, वे एक गोपनिया बात को दूसरे पर जाहिर नहीं होने देती थी पहले के कारण उन्हें घरवालों का आदर मिला हुआ था दूसरे के कारण बाहरवालों की दोस्ती दोस्त वे हमारी भी थी मा की भूमी का हमारे पिता बखो भी निभा देते थे मुझे याद है बचपन में भी हमारे घर में किसी की चिठी आने पर कोई उससे यह नहीं पूछता था कि उसमें क्या लिखा है भले वह एक बहन की दूसरी के नाम क्यों नहो और मा यह जानने को बेहाल हो कि बीमारी से वह उबरी या नहीं चोटे से घर में छे बच्चों के साथ सास ससुरादी के रहते हुए भी हर व्यक्ति को अपना निजित्व बनाए रखने की छूट थी इसी निजित्व बनाए रखने की छूट का फाइदा उठा कर हम तीन बहने और छोटा भाई लेखन के हवाले हो गए लीग से खिसके अपने पूरवजों में मा और नानी ही रही होती तो घनी मत रहती पर अपनी एक परदादी भी थी जिन्हें कतार से बाहर चलने का शौक था उन्होंने वरत ले रखा था कि अगर खुदा के फजल से उनके पास कभी दो से ज्यादा धोतियां हो जाएंगी तो वे तीसरी दान कर देंगी जैन समाज में आपरिग्रह की सनक बिरादरी बाहर हरकत नहीं मानी जाती इसलिए वहां तक तो ठीक था पर उनका असली जल्वा तब देखने को मिला जब मेरी माँ पहली बार गर्भवती हुई मेरी परदादी ने मंदिर में जाकर मन्नत मांगी कि उनकी पतोहू का पहला बच्चा लड़की हो यह गैर रवायती मन्नत मांग कर ही उन्हें चैन नहीं पड़ा उसे भगवान और अपने बीच पोशीदा रखने के बजाए सरे आम उसका ऐलान कर दिया लोगों के मुह खुले के खुले रह गए उनके फितूर की कोई वाजब वजह ढूंडे ना मिली यह भी नहीं कह सकते थे कि खांदान में पुष्टों से कन्या पैदा नहीं हुई थी इसलिए माजी बेचारी कन्यादान के पुन्य के अभाव को पूरा करने के चक्कर में थी क्योंकि पिता जी की ही नहीं दादा जी की भी बहने मौजूद थी हाँ, पहला बच्चा हर बहु का बेटा होता रहा था खैर, माजी ने भी अपनी तरफ से कोई सफाई नहीं दी बलकि बदस्तूर मंदिर जाकर मन्नत दुहराती रही पूरा नकूर गाउं जानता था कि माजी का भगवान के साथ सीधा सीधा तार जुड़ा हुआ है बेतार का तार इधर वह तार खींचती, उधर टन से तथास तुबच्चता मेरी दादी तो पहली मरतबा में ही तयार हो गई थी कि गोद में खेलेगी तो पोती पर माजी की आरजू किस कदर रंग लाएगी उसका उन्हें भी घुमान न रहा होगा लड़की की गहर वाजब जुस्तजू सुन भगवान कुछ ऐसी अफरा तफरी में आ गए कि एक न दो, पूरी पांच करने आए एक के बाद एक धर्ती पर उतार दी भगवान को क्या कहें? माजी के सामने तो नामी चोर भी अफरा तफरी में आ जाते थे माजी और नामी चोर का किस्सा हुश संभालने के बाद मैंने कई बार सुना था चोर के दीदार की खुशनसी भी भी हाथ आई थी हुआ यू था कि किसी शादी के सिलसले में नकूर की हवेली के तमाम मर्द बारात में दूसरे गाउं गए हुए थे औरतें सजधच कर रत जगा मना रही थी नाच गाने और ढोलक की थाप के शोर में नामी चोर कब सेंध लगा कर हवेली में घुसा किसी को खबर न हुई पर चोर था बदकिस्मत जिस कमरे में घुसा उसमें माजी सोई हुई थी औरतों के शोर से बचने को वे अपना कमरा चोर दूसरे में जा सोई थी चोर बेचारा तमाम जुग्राफिया दिमाग में बिटला कर उतरा था उसे क्या पता था कि इतनी बड़ी बूढ़ी पुर्खिन जगह बदल लेगी खेर बुढ़ापि की नींद ठहरी चोर के दबे पावों की आहट से ही खुल गई कौन? माजी ने इत्मिनान से पूछा जी मैं चोर ने युगों से चला आ रहा पारम परिक असंगत जवाब दिया पानी पिला माजी ने कहा जी मैं चोर जिजग कर रह गया तब तक माजी बिस्तर के बराबर में टटोल कर देख चुकी थी लोटा खाली था ऐसा कर उन्होंने कहा यह लोटा ले और कुए से पानी भरला पर देख कपड़ा कसकर बांधे रखियो और तरीके से चानियो चोर गबरा गया अंधेरे में इन्होंने कैसे जाना कि उसके मुह पर कपड़ा बंधा है और कमर में भांग भगवान से उनका तार जुड़े होने की खबर उसे थी पर बुढ़िया भांग भी चानती होगी एकदम यकीन ना हुआ इसी से कुछ हैरान परेशान हो उठा जल्दी कर भाई तब ही माजी ने कहा बड़ी प्यास लगी है पर मैं तो चोर हूँ मारे घबराहट और धर्म संकट के चोर सच कह गया हुआ करे माजी ने कहा प्यासे को पानी तो पिला पर देख मेरा धर्म ना बिगाडियो लोटे के मुह से कपड़ा ना हटाईयो हाथ रगड कर धो लीजो और पानी कपड़े से च्छान कर भरियो आप चोर के हाथ का पी लोगी कहा ना रगड कर धो लीजो सब नाच गाने में लगे हैं तेरे और भगवान के सिवा कौन धरा है जो पिलाएगा भगवान वहीं कहीं उसके बराबर में धरे है सुनकर चोर कुछ ऐसा अक बकाया कि लोटा उठा कर चल दिया पूरी एहतियात के साथ पानी भर कर लोटा तो पहरेदार ने धर दबोचा कुएं पर देख लिया गया था तब माजी ने लोटे का आधा पानी खुद पी कर बाकी चोर को पिला दिया और कहा एक लोटे से पानी पी कर हम मा बेटे हुए अब बेटा चाहे तो तू चोरी कर चाहे खेती बेटा बेचारा किस लायक रह गया होगा सो रुमान्चक धंदा छोड़ खेती से लगा सालो साल लगा रहा जब मैंने उसे देखा तो बड़ा भला मानुस बूढ़ा लगा मुझे डरा डरा हैरान सा अब खांदानी विरासत कहिए या जिवानूं का प्रकोब उन दो सनकी बुढ़ियों के बीच मैं अच्छी फसी एक तरफ माजी के चलते अपने लड़की होने पर कोई हीन भावना मन में नहीं उपजी दूसरी तरफ नानी के चलते देश की आज़ादी को लेकर नाहक रुमानी ही रही पंदरह अगस्त उननिस सो सेंतालीस को जब देश को आज़ादी मिली या कहना चाहिए जब आज़ादी पाने का जश्न मनाया गया तो दुर्योग से मैं बीमार थी उन दिनों टाइफाइड खासा जान लेवा रोग माना जाता था इसलिए मेरे तमाम रोने धोने के बावजूद डॉक्टर ने मुझे इंडिया गेट जाकर जश्न में शिरकत करने की इजासत नहीं दी चुँकि डॉक्टर अपने नाना के परम मित्र उनसे ज्यादा नाना थे इसलिए हमारे पिताजी जो बाद बाद पर सत्ता धारियों से लड़ते भिड़ते भिड़ते थे चुपी साध गए मैं बदस्तूर रोती कलपती रही क्या कोई बच्चा इकलोती गुडिया के तूट जाने पर रोया होगा मेरी उम्र तब नौ बरस की थी इतनी छोटी नहीं कि गुडिया से बहलती और इतनी बड़ी नहीं कि डॉक्टरी तर्क समझती तंग आकर पिताजी मुझे ब्रदर्स काराम जो वो उपन्यास पकड़ा गए किताबें पढ़ने का मुझे मिराक था सो जब कुछ देर बाद मैंने देखा कि पिताजी को छोड़कर घर के बाकी सब प्राणी पलायन कर चुके थे और पिताजी दूसरे कमरे में बैठे अपनी किताब पढ़ रहे थे तो रोना धोना छोड़कर मैंने भी किताब खोल ली एक बार शुरू कर लेने पर उसने मुझे इतनी मोहलत नहीं दी कि दोबारा रोना शुरू करूँ या कोई और काम पकड़ूँ उस वक्त ब्रदर्स काराम जोफ मुझे देने में क्या तुक थी तब मेरी समझ में नहीं आया किताब कितनी समझ में आई वह अब तक नहीं जानती क्यूंकि उसके बाद इतनी बार पढ़ी कि सारे पाठ आपस में गड़ मड़ हो गए कितना पहली बार में पले पढ़ा कितना बाद में कहना मुश्किल है पर इतना विश्वास के साथ कह सकती हूँ कि उसका एक अध्याय जो बच्चों पर होने वाले अनाचार अत्याचार पर था मुझे पहली बार में ही लगभग कंठस्त हो गया था उम्र के हर पढ़ाव पर वह मेरे साथ रहा और मेरे लेखन के एक महत्वपून भाग को प्रभावित करता रहा जैसे जादू का कालीन मेरा नाटक नहीं वह तीन किलो की छोरी जैसी कहानियां वह कठ गुलाब उपन्यास के कई अंज माजी की मननत का असर रहा होगा कि मैं ही नहीं मेरी चारो बहने भी लड़की होने के नाते किसी हीन भावना का शिकार नहीं हुई नानी, मा और परदादी की परमपरा बरकरार रखते हुए लीक पर चलने से भी इनकार किये रहीं पहली लड़की जिसके लिए मननत मांगी गई थी वह मैं नहीं मेरी बड़ी बहन मनजुल भगत थी घर का नाम था रानी बाहर का मनजुल लेखी का अवतार हुआ मनजुल भगत क्योंकि लिखना शादी के बाद शुरू किया और अपना नाम बदल कर पती का ग्रहन करने में कोई हीन भावना आड़े नहीं आई इसलिए पैदाईशी जैन नाम छोड़ भगत बनी दूसरे नंबर पर मैं थी घर का नाम उमा बाहर का मृदुला मैंने भी शादी के बाद लिखना शुरू किया सो बतौर लेखी का नाम चला मृदुला गर्ग मुझे याद है जब हमने लिखना शुरू किया उससे कुछ पहले नारिवाद का चलन हुआ था शादी के बाद नाम ना बदलने का रिवाज उसी ने चलाया था मन्नू भंडारी का हवाला देकर हमसे पूछा भी जाता था कि आप लोग इतनी पोंगा पंथी घर घुसू क्यों हो नाम क्यों बदला हमारे पास इसका कोई ढंका जवाब नहीं होता था अब भी नहीं है पर नाम बदलने से अपने व्यक्तित्व का कोई नुकसान होते मैंने नहीं देखा पूछने को तो पिताजी से लोग यह भी पूछते थे पाँच बेटियों से आपका मन नहीं भरा जो हर बेटी के दो-दो नाम रख छोड़े हैं मुझसे छोटी बेहन का घर का नाम है गौरी और बाहर का चित्रा वह नहीं लिखती तो पिताजी ने इतनी बाद जमाने की सुनी कि उनका एक-एक नाम ही रखा रेन और अचला पाँच बेहनों के बाद एक भाई हुआ राजीव मज़े की बात यह है कि बीच की दो बेहने ही लेखन से बची रही अचला और राजीव फिर उसमें जा भसे अचला मुझसे आठ साल छोटी है और वक्त के बदलाओ की लाज रखते हुए अंग्रेजी में लिखती है पर राजीव फिर हिंदी के हवाले हम चार लिखते हैं और तमाम खानदान हमें पढ़ता है मेरी ससुराल में मुझे कोई नहीं पढ़ता इस तथे को हजम करने में मुझे काफी वक्त लगा फिर उसके फायदे भी नजर आने लगे कम से कम घर के भीतर तो मुझे हिंदी आलोचना बुद्धी से दो चार नहीं होना पढ़ता खेर मैं अपनी नहीं उन अदेवियों की बात कहना चाहती हूँ जो परदादी की मन्नत के नतीजतन धर्ती पर आई और लेखक नहीं बनी जो बनी उन्हें सांस लेने की जरूरत कुछ ज्यादा हो समझ में आता है जैसा मेरे पिताजी ने एक बार मंजुल से कहा था कोई दम कि गर्मी की दुपहरी में स्कूल से वापसी पर जब गाड़ी उसे और उससे छोटी बहन अचला को बस अड़े से लेने जाती तो रेणू उसमें बैठने से इनकार कर देती उसका कहना था कि यूँ थोड़ा सा रास्ता गाड़ी में बैठ कर तै करना चारी का भी मा तो सब चीजों से उदासीन रहती थी पर पिता काफी कुढ़ते भुनते जब देखते कि अचला गाड़ी में बैठी चली आ रही है और रेनू पीछे पीछे पसीने में तर बतर खरामा खरामा बच्पन में एक बार चुनोती दिये जाने पर उसने जनरल थिमया को पतर लिखकर उनका चित्र मंगवा लिया था जो एक मोटर साइकल सवार जवान आकर उसके हाथ में दे गया था पडोस में उसका रुद्बा काफी बढ़ गया था गाड़ी में बैठने के साथ उसे इम्तिहान देने से भी परहिस था स्कूल तो जैसे तैसे पास कर लिया पर जब बीए का इम्तिहान देने की बारी आई तो वह अड़ गई पहले मुझे समझाओ की बीए करना क्यों जरूरी है तम मैं इम्तिहान दूँगी अगर मुझे यकीन आ गया कि हाँ कोई फाइदा है वरना नहीं हमने तरह तरह के तरक दिये मा ने कहा पिताजी से पूछो पिताजी ने कहा नौकरी कर पाओगी शाधी कर पाओगी लोग इज़त से देखेंगे वगेरह वगेरह कोई तरक विश्वसनिये नहीं लगा ना रेणू को ना खुद उन्हें आखिर उन्होंने उसी कुतरक का सहरा लिया जो युगों से मा बाप के काम आता रहा है कहा बीए करो क्योंकि मैं कह रहा हूँ करो रेणूने बीए कर तो लिया पर सिर्फ पिता के खुशी के लिए यानि पास होने लायक नंबर लाकर सच बोलने में वह मां से भी दो कदम आगे है गनीमत यह है कि आधा समय उसके सच सुनकर लोग सोचते है वह मजाग कर रही होगी इसलिए बिना मेहनत वह लोगों को हसाय रख लेती है आज भी उसे कोई इत्र भेट करता है तो वह कहती है नहीं चाहिए मैं तो नहाती हूँ तीसरे नंबर पर चित्रा है वह कॉलेज पढ़ने तो जाती थी पर खुद पढ़ने से ज्यादा दिल्चसपी औरों को पढ़ाने में रखती थी इसलिए इम्तिहान में उसके अंक कम और उसके शागिर्दों के ज्यादा आते थे पर अपने यहां सब चलता था उसकी शादी का वक्त आया तो उसने एक नजर में लड़का पसंद करके ऐलान कर दिया कि शादी करेगी तो उसी से मुश्किल यह थी कि हमारे माबाप ही नहीं खुद लड़का भी उसके निरणे से वाकिफ नहीं था पर उसका कहना था वह जो सोच लेती है करके रहती है तो उसकी शादी उसी लड़के से हुई कोई मुश्किल पेश नहीं आई आती क्यूं? उसने कहा मैंने पहली मुलाकात में ही उसे बतला दिया था कि मैं जो सोच लेती हूँ होकर रहता है तो उसने बात आगे खींची ही नहीं पहली मुलाकात में ही हतियार डाल दिये हम में सबसे चोटी बहन अचला काफी दिनों तक कुछ कम खिसकी मालूम पड़ती रही पिता का कहा मान कर पहले अर्थ शास्त्र किया फिर पत्रकारिता में दाखिला लिया धंग से पढ़ाही की, पास हुई फिर पिता की पसंद से शादी भी कर ली पर उसके आगे लीक पर नहीं चल पाई घरबार में मन ज्यादा रुचा नहीं और मनजुल और मेरी तरह उम्र के तीस बरस पार करते ही लिखने का रोग लगा लिया एक बात हम में एक सी रही घरबार को परमपरागत तरीके से हमने भले न चलाया हो उसे तोड़ा भी नहीं शादी एक बार की और उसे कायम रखा चाहे तलाक के कगार पर खड़ी चली हो पर कगार तोड़ डू भी नहीं शायद इसलिए कि जैसा मैंने अपने पहले उपन्यास में लिख डाला था हम सभी विश्वास करती रही होंगी कि मर्द बदलने से कोई प्रियोजन सिध्ध नहीं होता घर के भीतर रहते हुए भी अपनी मर्जी से जीलो तो काफी है शादी के बाद मैं बिहार के ऐसे चोटे कजबे डालमिया नगर में रही जहां मर्द और तें चाहे पती पतनी क्यों ना हो पिक्चर देखने भी जाते तो अलग अलग दड़बों में बैटते मैं दिल्ली से कॉलेज की नौकरी छोड़ कर वहां पहुँची थी और नाटकों में अभिने करने की शौकीन रही थी मैंने उनके चलन से हार नहीं मानी साल भर के भीतर उनहीं शादी शुदा ओरतों को पराय मर्दों के साथ नाटक करने के लिए मना लिए अगले चार साल तक हमने कई नाटक किये अकाल रहत कोश के लिए उनहीं के माध्यम से पैसा भी खटा किया वहां से निकली तो करनाटक के और भी छोटे कजबे बागल कोट में पहुँच गई तब तक मेरे दो बच्चे हो चुके थे जो स्कूल जाने लायक उम्र पर पहुँच रहे थे पर वहां कोई ढंका स्कूल नहीं था लोगों की राय पर मैंने पास के कैथोलिक बिशप से दरख्वास्त की कि उनका मिशन वहां के सिमेंट कार खाने की आर्थिक मदद से हमारे कजबे में एक प्राइमरी स्कूल खोल दे पहले उन्होंने कहा चूंकि उस प्रदेश में क्रिश्चियन जनसंख्या कम थी इसलिए वे वहां स्कूल खोलने में असमर्थ थे मैंने घैर क्रिश्चियन बच्चों को भी शिक्षा पाने के लायक सिध्ध करते हुए अपना इसरार चारी रखा तब उन्होंने कहा हम कोशिश कर सकते हैं बशर्ते आप हमें यकीन दिलाएं कि वह स्कूल अगले सौ बरसों तक चलता रहेगा मुझे घुसा आ गया मैंने कहा स्कूल के छोड़िए किसी के भी बारे में यकीन नहीं दिलाया चासकता कि वह अगले सौ बरस तक चलेगा वे भी घुसा खा गये बोले खुदा का लाख शुक्र है बच्चों के ना पढ़ पाने की समस्या आपकी है मेरी नही बात कड़वी थी पर सौ फीसदी सच सच के आगे सिर जुकाने की हमारी बच्पन की आदत थी सु मैंने तै किया कि मैं खुद अंग्रेजी, हिंदी, कन्नर तीन भाषाएं पढ़ाने वाला प्राइमरी स्कूल वहां खोलूंगी और करनाटक सरकार से उसे मानिता भी दिलवाऊंगी वहां के अनेक मेहनती और खिसके लोगों की मदद से यह वरत पूरा हुआ मेरे बच्चे तथा अन्ने अफसरों के बच्चे उसी स्कूल में पढ़े बाद में अलग-अलग शहरों के अलग-अलग ख्यात स्कूलों में दाखिला भी पा गए ऐसे अनेक मौके आए जब मैंने अपने जिद्धी पन के नमूने पेश किये पर सबसे ज्यादा उसने मंच पाया मेरे लेखन में जो शुरू से अब तक लीग से खिसका अपनी राह खुद तलाशता रहा है पर सब कुछ कर लेने पर भी मैं अपनी छोटी बहन रेणों के मुकाबिल नहीं पहुँच सकती 1950 के अन्तिम दौर में एक रात दिल्ली में एक साथ नौ इंच बारिश हो गई दिल्ली की खासियत यह रही है कि थोड़ा पानी बरसते ही वहां के नाले पर नालों में बाढ़ आ जाती है पुलों के नीचे पानी भर जाता है और तमाम यातायात ठप हो जाता है इस कयामती बारिश के बाद तो सरकारी दफ्तरों के पहले तल्लों से फाइलें पानी में तैर आई थी अगली सुभा किसी तरह का कोई वाहन सड़क पर नहीं निकला था जाहिर है कि रेणू के स्कूल की बस भी उसे लेने नहीं आई रेणू ने कहा कोई बात नहीं मैं पैदल चली जाऊंगी सबने समझाया स्कूल बंध होगा मत जाओ उसने कहा आपको कैसे पता इस सवाल का माकूल जवाब किसी के पास नहीं था हमारी यहां फोन जरूर लगा हुआ था स्कूल में भी रहा होगा पर बारिश के चलते वह ठब पड़ा हुआ था तो रेणू अकेली पैदल स्कूल चल दी खनीमत यह थी कि बारिश एक मुश्ट बरस लेने के बाद थम गई थी सडकों पर पानी था पर और बरस नहीं रहा था तो रेणू दो मील पैदल चल कर स्कूल पहुँची जैसा हमने कहा था वह बंद था चौकीदार रेणू को देख दंग रह गया पर रेणू को कोई मलाल नहीं था वह वापस दो मील चल कर घर पहुँच गई सब ने कहा हमने पहले ही कहा था उसने कहा स्कूल बंद था तो मैं वापस आ गई इसमें आपका कहना कहां से आ गया सोचती हूँ कैसे रुमांच का अनुभाव हुआ होगा उसे उस दिन जगह जगह पानी से लब-लब करते सुनसान शहर में निचाट अकेले अपनी धुन में मन्जिल की तरफ चलते चले जाना सच अकेले पन का मज़ा ही कुछ और है शब्द अर्थ पर्दा नशी अर्थात पर्दा करने वाली स्त्री मुहजोर अर्थात बहुत बोलने वाली फर्मा बर्दार यानि आग्याकारी मुस्तैद अर्थात तयार, चुस्त, ततपर फजल अर्थात अनुग्रह या दया आपरिग्रह अर्थात संग्रहन ना करना या किसी से कुछ ग्रहन ना करना बदस्तूर अर्थात नियम से अकबकाया अर्थात घबराया ब्रदर्स काराम जोव इसके लेखक प्रसिध रूसी उपन्यासकार दास्तो वस्की हैं। प्रश्ण अभ्यास प्रश्ण एक प्रश्ण तीन लेखिका की माँ परमपरा का निर्वाह ना करते हुए भी सब के दिलों पर राज करती थी इस कथन के आलोक में क लेखिका की माँ की विशिष्टाइं लिखिए ख लेखिका की दादी के घर के माहौल का शब्द चित्र अंकित कीजिए प्रश्न चार आप अपनी कलपना से लिखिए कि परदादी ने पतोहू के लिए पहले बच्चे के रूप में लड़की पैदा होने की मननत क्यों मांगी प्रश्न पाँच डराने धमकाने, उपदेश देने या दबाव डालने की जगह सहजुता से किसी को भी सही राह पर लाया जा सकता है पाठ के आधार पर तरक सहित उत्तर देजिए प्रश्न चै शिक्षा बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है इस दिशा में लेखिका के प्रयासों का उलेख कीजिए प्रश्न साथ पाठ के आधार पर लिखिए कि जीवन में कैसे इंसानों को अधिक श्रद्धा भाव से देखा जाता है प्रश्न आठ सच अकेलेपन का मजा ही कुछ और है इस कथन के आधार पर लेखिका की बहन एवं लेखिका के व्यक्तित्व के बारे में विशिश्टाएं लिखिए